जय गुरु जी संगत जी, जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ जाइए। जब तक संगत जुड़ रही है हम मंत्र जाप शुरू कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना। और सारी संगत को भी जय गुरु जी। तो सबको जय गुरु जी ज्वाइन करने के लिए और जल्दी जल्दी से शेयर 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 कीजिए। शुक्राना गुरु जी का लख लख शुक्राना जो उन्होंने सेवा बख्शी है। <clears throat> सॉरी गुरु जी, आज दो चार मिनट लेट हो गई हूँ, वैसे तो पहले आना चाहिए पर I am sorry. और आपका बहुत शुक्राना जो आप सेवा बख्शते हो। हम लोग तो कुछ नहीं बोलने वाले, गुरु जी महाराज करवाते हैं जो भी करवाते हैं। तो शुक्राना गुरु जी का लख लख शुक्राना, बहुत शुक्राना गुरु जी आपका बहुत शुक्राना। एक भजन से दो लाइनें, मेरी फ्रेंड गाती है ये भजन और उसकी आवाज़ बहुत अच्छी है, वो बहुत अच्छा गाती है। तो कक्खां दी कुली साडा रैण बसेरा, कक्खां दी कुली साडा रैण बसेरा, गुरु उच्चियां मोहल्लियां चों आया, कि तिला तिला रंग आ गया, जदों पैर सजन कर पाया, कि तिला तिला रंग आ गया। कक्खां दी कुली साडा रैण बसेरा, कक्खां दी कुली साडा रैण बसेरा, गुरु उच्चियां मोहल्लियां चों आया, कि तिला तिला रंग आ गया, जदों पैर सजन कर पाया, कि तिला तिला रंग आ गया। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, लख लख शुक्राना। तो ऐसे ही हमारे प्यारे गुरु जी महाराज, और जब गुरु जी महाराज हमारी लाइफ में पैर रखते हैं तो ऐसा ही होता है कि हमारी लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाती है और ऑफ कोर्स फॉर बेटर। ये गुरु जी का तरीका है हमें संभालने का, हमें समझाने का। हर जो वक्त है कब क्या होना है ये गुरुजी डिसाइड करते हैं, हम कुछ नहीं करते। तो जैसे अभी हम भजन गा रहे थे कि कक्खा दी कुल्ली, तो हम तो कुछ नहीं थे, हम लाइक ज़ीरो, ठीक है, अभी भी कुछ नहीं है, गुरुजी महाराज के बिना हम कुछ नहीं हैं। और जब भी मैं ये बोलती हूँ ना कि जब मैं कभी जब हम बैठे होते हैं और मन में हमारे विचार आते हैं ना कि गुरुजी की आपके बिना, तो गुरु उसी टाइम गुरुजी टोक देते हैं कि आपके बिना क्या, क्या आपके बिना, आपके बिना मतलब ये बोलना ही नहीं है, ये ज़ुबान पे आना ही नहीं चाहिए, क्योंकि गुरुजी हैं तो हम हैं, बस ये सोचना चाहिए कि गुरुजी हैं तो हम हैं, और गुरुजी तो है ही हैं, वो रब हैं, उन्होंने ये सृष्टि रची है, वो मालिक है, परमात्मा है, ठीक है। तो उनकी सृष्टि में we are just like puppet कि जैसे जैसे वो गुरुजी महाराज नचाते रहते हैं वैसे वैसे हम लोग बस करते रहते हैं। देखिए गुरुजी का ना हर इंस्टेंट आंसर, ठीक है, आ, मतलब आप गुरुजी के साथ कनेक्ट कर रहे हो, आप उनसे सबसे पहला यही होता है कि गुरुजी महाराज आपको हर मोड़ पर, आपको हर टाइम जवाब देते हैं, आंसर देते हैं। जर्नी बहुत प्यारी है, ठीक है, सबकी सबका ये होता है माइंड में कि हम गुरुजी महाराज से इस दिन मिले थे, इस हफ्ते मिले थे, इस महीने मिले थे, इस साल में मिले थे, लेकिन ये तो हमारी मेमोरी में है क्योंकि हम लोग याद रखते हैं, लेकिन गुरुजी की मेमोरी में वो गुरुजी को पता है, तो वो उनको पता है डिटेल में कि हमारा उनका कब का नाता है, जन्मों जन्मों का नाता है। एक और सॉन्ग आ गया, तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई, यूं ही नहीं दिल लुभाता कोई, तेरा मुझसे है पहले का नाता कोई, यूं ही नहीं दिल लुभाता कोई, जाने तू या जाने ना। तो हम लोग नहीं जानते, गुरुजी महाराज जानते हैं कि हमारी उनकी जर्नी कब की है, लेकिन कहते हैं जब आपको लगे कि हाँ मतलब बस एक, कहते हैं एक पल बहुत होता है, एक क्षण बहुत होता है जब आप सरेंडर कर देते हो, और वही सबसे कठिन होता है कि जब आप टोटली बिल्कुल सरेंडर कर देते हो कि गुरुजी आप सब आप ही ने देखना है, आप ही जाने जान है। तो ये मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ जर्नी, और ये सब जानते हैं। अभी मैं आपको रिसेंटली छोटा सा एक सत्संग सुनाती हूँ गुरुजी महाराज का कि अभी कुछ दिन पहले की बात है, तो मैं ना एक शॉप पे गई सुबह, तो लाइक जैसे हम सुबह जाते हैं, अपनी डॉटर को मैं ड्रॉप करने गई थी स्कूल, तो मेरे पापा साथ में थे। तो हम लोग आती बारी में कुछ लेना था, दूध के पैकेट या दही या जो भी सामान लेना होता है, और मैं वहाँ पे खड़ी हुई थी। तो एक लेडी और खड़ी थी वहाँ पे तो वहाँ पे क्या हुआ जी कि देखिए मैं यहाँ पे आपको करेक्शन बता रही हूँ कि गुरुजी महाराज प्यार भी बहुत करते हैं और गुरुजी महाराज अगर कहीं आपके माइंड में कुछ आया ना तो फटकार भी देते हैं फटाफट। तो मैं अप, अपनी ही बात बता रही हूँ, कोई बात नहीं। तो तो ना मैं खड़ी थी तो she was paying, ठीक है, उनको बहुत टाइम लग रहा था, तो हम लोग फटाफट आउट आउट ऑफ पेशेंस हो जाते हैं, कितना टाइम लग रहा है ना। तो मैं ऐसे खड़ी थी और वो पैसे दे रही थी, तो मैंने सोचा कि अच्छा है कि मैं मतलब मैं तो पेटीएम फटाफट कर दूँगी उनको, ऐसे मेरे माइंड में आया। देखिए उसी टाइम पेटीएम बंद हो गया, नेट ही बंद हो गया, और मुझे वहाँ पे दस मिनट लग गए खड़े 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 खड़े, पंद्रह मिनट की ये क्यों नहीं चल रहा, क्यों नहीं चल, ऐसे देखिए मतलब गुरुजी महाराज इंस्टेंट आंसर देते हैं। अगर आपके माइंड में कुछ आया भी है ना, कोई भी है, चाहे वो संगत है या नॉन संगत है, ये मान के चलिए कि अगर आपके माइंड में कुछ आया है ना गड़बड़, या आपने कुछ किसी के बारे में सोचा है, ठीक है, मुझ हो सकता है कुछ मैं इस तरीके से सोच रही हूँ, तो गुरुजी महाराज उसी टाइम करेक्शन कर देते, तो I said sorry, उसी टाइम मैं समझ गई, मैं कहा सॉरी गुरुजी, और मैं इम्पेशेंट हो रही थी। तो गुरुजी महाराज ऐसे हैं, ये नहीं है कि अगर नॉन संगत है तो गुरुजी महाराज मतलब आप कुछ भी गलत करते रहें और वो गुरुजी महाराज टॉलरेट करते रहेंगे क्योंकि हम संगत हैं। नो, बिल्कुल नहीं, नेवर। हम संगत हैं तो हम ज़्यादा माइक्रोस्कोप के नीचे हैं, क्योंकि गुरुजी क्लियरली, बिल्कुल क्लियरली हर चीज़ हम हमारी देखते हैं। हर पल मैसेज आ जाता है साथ ही कि मैं तेनू चौबीस घंटे वॉच कर रहे हैं। जैसे मैंने उस दिन बो, बोला था ना कि गुरुजी ने बुलवाया था कि we are under like big boss, कि हर वक्त <laughs> जो कैमरा है वो हम पे रहता है क्लोजली। सो हमारे मन में जो थॉट्स चल रहे हैं, सिर्फ not like कि फेस या जो भी हम कर रहे हैं, नो, लाइक फॉर एग्जांपल कि हमारे मन में क्या चल रहा है या हमारे दिमाग में क्या आ रहा है, गुरुजी is always watching. तो तो हमें सिर्फ ये ध्यान रखना है कि हम मतलब अब तो काम क्या हुआ अपने पे, कि गुरुजी हमारे पे काम करते हैं, ठीक है, हमारी वेलबींग, हम कैसे सोचते हैं, हमारा तरीका बदलते हैं, ये नहीं सामने वाले का तो वो छोड़ देते हैं, कहते हैं वो तुम बिल्कुल छोड़ दो। गुरुजी कहते हैं कि तुम्हारा तो बिल्कुल कोई कंसर्न ही नहीं है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या बोल रहा है या कुछ भी है, कहते हैं वो तुम्हारा कंसर्न नहीं है कि तुम बदले ले रहे हो या किसी ने कुछ बुरा बोल दिया या किसी ने कुछ ऐसा बोल दिया, नहीं। अगर आंसर देना है तो फिर गुरुजी कहते हैं कि तुम ही दे लो, फिर मेरा कोई पार्ट नहीं है। तो ऐसे हमारे प्यारे गुरुजी महाराज हैं। सबसे पहले हमको हेल्थ बख्शते हैं, हमको कहने ना जीने का तरीका सिखाते हैं, हमको आ, बंदा बनाते हैं कि नहीं तुम देखो, तुमने अपने आप पे काम करना है। लाइक जो भी हमारे फ्लॉज होते हैं, हमारे जो रिश्ते होते हैं, जो डे जो हमारे मदर फादर के साथ या बच्चों के साथ या कुछ भी घर में ही गुरुजी पहले वो ठीक करते हैं।
और गुरुजी उसमें आपको टाइम टू टाइम हर पल आपको आ, मतलब आंसर देते हैं, हर पल आपको कोई ना कोई वो सोल्यूशन भी देते हैं और आपको बताते हैं कि यहाँ तुम गलत हो, यहाँ तुम सही हो, तुम्हें ये चीज़ ठीक करनी है, ये चीज़ अवॉइड करनी है। तो ऐसे हमारे प्यारे गुरुजी महाराज हैं। लाइक मैं जब गुरुजी महाराज मतलब तब मैं नहीं थी ना ज्वाइन, गुरुजी तो, तो ऑलवेज देयर, उनका तो हाथ हमेशा ही सिर पे था, मैं कॉन्शियस नहीं थी, मैं यूँ कहूँगी। तो उस टाइम मुझे नहीं पता होता था, मैं कहती थी कि मेरे को कौन समझाएगा, मेरे को कैसे पता चलेगा कि मैं क्या कर रही हूँ सही कि नहीं, क्या मैं सही डायरेक्शन में जा रही हूँ या पाथ है। लेकिन आ, एक फ्रेज सुना है कि what you are seeking is seeking you, आप जिसे ढूंढ रहे हो वो भी आपको, you know it's like two ways like. तो अगर जर्नी उनकी है, अगर गुरुजी का पाथ है, ठीक है, तो Guruji will like catch you, वो आपको उस रास्ते पे ले ही आएंगे। अगर नहीं, ये, ये फैक्ट है, ठीक है, कि संगत है गुरुजी महाराज अपने आप, ऑल इज़ कि आपको कनेक्ट करना है, आपको रिसेप्टिव रहना है, आपको ओपन रहना है, ठीक है, ब्लेसिंग्स के लिए, रिसीविंग के लिए, कि जो गुरुजी करेंगे वो बिल्कुल परफेक्ट करेंगे। अगर हम तोल मोल शुरू हो जाएं कि अच्छा नहीं ऐसे नहीं, जब हमारा दिमाग बीच में आ जाता है तो फिर प्रॉब्लम्स हो जा, हो, होनी शुरू हो जाती हैं, तो फिर उसमें गुरुजी भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हमारा दिमाग आगे आ रहा होता है। लेकिन अगर गुरुजी, अगर हम ये सोचें कि बहुत अच्छी जर्नी है और मुझे पूरा ट्रस्ट है अपने गुरुजी महाराज पे कि वो जो करेंगे सही करेंगे, क्योंकि ये बहुत मुश्किल टास्क है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि कई बार ऐसा वक्त आता है लाइफ में गुरुजी बहुत ज़्यादा कहते हैं ना टेस्ट भी लेते हैं और हारने भी नहीं देते, बहुत टेस्टिंग भी चलती है। जैसे गुरुजी कहते हैं कि मैं बिल्कुल नींबू की तरह निचोड़ता हूँ, और वही वही हिसाब होता है कि आप एकदम ऐसा होते हो कि गिव अप करने वाले होते हो या आप बिल्कुल हार मानने वाले होते हो, लेकिन गुरुजी आपको पेशेंस को टेस्ट करते हैं, पेशेंस लेवल को, कि कितना आप तुम मतलब सही हो, कितना तुम्हारे अंदर पेशेंस आया है, चीज़ों को देखने का नज़रिया बदला है, कितना तुमने अपने आप में चेंज लेके आया है, नॉट विद एनीबडी एल्स. इसमें हमारा कोई मतलब नहीं है, वो तो सब चीज़ें गुरुजी देख रहे हैं, ठीक है। तो हर हर बात में, जैसे मैं कह रही थी कि हेल्थ, सबसे पहले गुरुजी हेल्थ बख्शते हैं। कितनी बार ऐसा हुआ है कि मैं बिल्कुल ऐसे था कि गिव अप करने वाली थी, बिल्कुल मतलब ऐसे लगता था कि क्या हो गया है, और फिर गुरुजी आके बचा लेते थे, चाहे वो ड्रीम दर्शन हो या कुछ भी हो, गुरुजी ऑलवेज देयर, ऑलवेज. अगर माइंड में कुछ चल रहा है ना, एक बार मैं आपको बताती हूँ कि बड़ा अच्छा आ, मतलब हमारे ना कोई आ, मतलब एक्सपायर हो गए थे और वो हमारे नोन थे, लेकिन मेरे मन में थोड़ा उनके लिए गुस्सा था या पता नहीं जो भी कह लो, गुस्सा कह लो या ऐसे ही बस। तो मैं बहुत ज़्यादा पर टेंस हो रही थी कि मैं जाऊँ कि नहीं जाऊँ या क्या करूँ, मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा था। तो मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेके परेशान थी। तो क्या हुआ जी कि आ, उस उसी रात देखिए उनके घर में ना पहले मुझे गुरुजी ने नहीं था जाने दिया जब वो एक्सपायर हुए।
और क्या होता है कि रात को मुझे गुरुजी ड्रीम में दिखाते हैं कि गुरुजी गाड़ी में आ रहे हैं मतलब गाड़ी में पीछे बैठे हैं, मैं कभी आगे बैठी हूँ, कभी आगे गुरुजी बैठे हैं, कभी मैं पीछे बैठी हूँ और गुरुजी महाराज ने जैसे हार वगैरह पहने हैं, गुरुजी बैठे हुए हैं गाड़ी में और मैं और ड्राइवर चला रहा है गाड़ी, ठीक है, और गुरुजी पीछे बैठे हैं और हम लोग कहीं जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, फिर कहाँ पहुँच जाते हैं? उसी घर में। देखिए वहीं पहुँच जाते हैं जहाँ पे ये चीज़ थी कि वो आ, मतलब जिनके घर में जा अवॉइड कर रही थी, ठीक है, और वहीं पहुँच जाते हैं गुरुजी महाराज। तो देखिए गुरुजी ने कैसे समझाया कि तुम्हारा कोई मतलब नहीं कि तुम किसी से बैर रखो या कोई इल फीलिंग्स रखो। गुरुजी ने प्रॉपर ड्रीम में दिखाया कि जहाँ मतलब गुरुजी उसी रूम में बैठे हुए हैं वहीं, ठीक है, क्योंकि मैं तो फेमिलियर हूँ, मैंने तो घर देखा हुआ है ना। गुरुजी महाराज पिछले कमरे में वहाँ जाके बैठे हुए हैं और मैं वहाँ पे सिंक बना हुआ था, मैं हाथ वॉश कर रही हूँ, गुरुजी महाराज देख रहे हैं और स्माइल कर रहे हैं। और मुझे अभी भी याद है कि गुरुजी ने ब्लैक से कपड़े पहने हुए थे, मैंने ब्लैक सा ऐसे कोई ऐसे पहना हुआ था और गुरुजी महाराज मुस्कुरा रहे थे एंड ही वॉज लाइक गुरुजी महाराज आराम से बैठे हुए हैं और मम्मी भी वहीं थी, शायद उन्होंने कुछ बनाना था और मेरी आँख खुल जाती है। ये ड्रीम था कि गुरुजी महाराज मुझसे पहले ही वहाँ पहुँचे हुए हैं, क्योंकि मेरे मेरे दिमाग में चल रहा था कि मैं जाऊँ कि नहीं। और फिर क्या हुआ जी कि अचानक से क्या होता है कि सुबह उनके घर से कॉल आती है, ठीक है, आ, कि आ, मतलब अब पाठ है तो पाठ है बाबा जी का, तो आप आ जाओ। देखिए मतलब पहले नहीं गुरुजी महाराज ने जाना जाने दिया, जब सब कुछ वो हो गया, उनके घर में पाठ था उन्होंने रखा हुआ था, तो तब गुरुजी महाराज ने मुझको अलाउ किया कि अब ठीक है। और मुझसे पहले वो गुरुजी महाराज वहाँ पहुँच गए, क्योंकि मेरे माइंड में डाउट चल रहा था कि, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि नहीं बहुत नेगेटिव है, मतलब होता है ना अपने माइंड में कि उन्होंने ऐसे किया, ऐसे होता है हमारे माइंड में, ठीक है, तो वो चीज़। अब आप देखिए कि कैसे गुरुजी महाराज आपके लिए हर चीज़, मतलब आपसे पहले वो पहुँचे होते हैं, आपसे पहले वो उनको टेंशन होती है। और कितनी बार ऐसा होता है कि गुरुजी महाराज ऐसा दिखाते हैं, मतलब अनंतम शुक्राना गुरुजी का जो हर पल हमसे पहले, ऑब्वियसली हम ही से पहले कि हम लोग नहीं सोच सकते, लेकिन गुरुजी महाराज हमसे पहले ही उनको पता होता है कि ये हो सकता है, ऐसा कुछ हो सकता है, तो गुरुजी महाराज वो प्रिपेयर करके रखते हैं। मतलब हर हर और मतलब हर सिचुएशन में, चाहे कोई भी सिचुएशन एक्स वाई जेड, हम बड़ी जल्दी घबरा जाते हैं, हम बड़ी जल्दी उदास हो जाते हैं। ऐसे ही मैं एक दिन गुरुजी महाराज के वहाँ हम डुगरी मंदिर गुरुजी ने बुलाया, डुगरी मंदिर बुलाया तो क्या हुआ जी कि वहाँ पे लम, लम, <laughs> लंबी लाइनें लगी हुई थी। तो हम लोग ना थोड़ा वो हो जाते हैं कि क्योंकि मेरी डॉटर साथ में थी, वो छोटी है और मेरी मम्मी भी साथ में थी, तो हम लोग ना बड़े वो हो जाते हैं परेशान कि भाई बारी नहीं आ रही है, ये है वो है। तो ना उस दिन मेरी बेटी बहुत तंग कर रही थी, तो मैंने गुरुजी से सिर्फ इतना सा प्रे किया, मैं कहा गुरुजी अब आप भी देखो, मुझे नहीं पता, बहुत तंग कर रही है। मैं कहा मुझे बहुत एम्बेरसमेंट हो रही है कि ये कितना शोर डाल रही है। तो फिर क्या हुआ कि अचानक से वहाँ पे सेवादार अंकल थे, उन्होंने बोला कि आप लोग आगे निकल जाओ, मम्मी को और तनु को, मेरी जो डॉटर है उसको बोला कि आप लोग ना आगे निकल जाओ। और हम लोग वहीं खड़े थे और ये लोग आगे पहुँच गए। आगे पहुँच गए तो फिर जब हमारी बारी आई, हम लोग भी आगे निकले और हमने वहाँ देखा मेरी डॉटर भागती हुई आई मेरे पास, तो कहती मम्मा ये देखो यहाँ पे एक अंकल खड़े थे और उन्होंने मुझे गुरुजी की ब्लेसिंग दी, ब्रेसलेट। और आप यकीन मानिए छोटा उसी के साइज़ का ब्लैक कलर के मोतियों वाला ब्रेसलेट गुरुजी महाराज ने गुरुजी के स्वरूप वाला वो उनको दिया, उसको दिया तन मतलब मेरी बेटी को। और I was shocked कि अभी मैं यहाँ पे बोल रही थी कि गुरुजी, और जो बच्ची इतना शोर मचा रही थी वो फटाफट खिलखिला के हंसने लगी, खुश हो गई कि मुझे भी गुरुजी की ब्लेसिंग मिली, क्योंकि वो बोलती रहती थी कि मुझे कब मिलेगी, मुझे कब मिलेगी, आपके पास तो है, मेरे पास कब आएगा। तो ऐसे हमारे गुरुजी महाराज हैं कि हर पल वो कोई ना कोई सबब बनाते हैं, कोई ना कोई ब्लेस करने का उनका तरीका होता है, और ये बस गुरुजी महाराज ही जानते हैं। तो शुक्राना गुरुजी का, लख लख शुक्राना। ऐसे ही जैसे ये आप ब्रेसलेट देख सकते हैं, ये भी गुरुजी महाराज का। तो ऐसे ही मैंने इससे पहले कोई और ब्रेसलेट पहना हुआ था, तो मेरी मासी बाहर से आए और यूएसए से, तो जब वो आए हुए थे तो उस टाइम क्या हुआ कि पता नहीं क्या हुआ कि गुरुजी का जो ब्रेसलेट बना पहना था जिसमें बहुत सारे स्वरूप होते हैं, तो वो गिर गया, मतलब गिर के बिल्कुल टूट गया और सारे उसमें से जो स्वरूप थे वो सारे के सारे बिखर गए। और मैं बोल रही हूँ कि ये क्या हो गया कि मतलब सारे स्वरूप बिखर गए, सब कुछ मतलब तो हम हो जाते हैं ना परेशान, लेकिन हो सकता है गुरुजी ने कोई कष्ट अपने ऊपर लेना था। और आप देखिए, यकीन मानिए, वो मेरी मासी आई हुई थी और वो आने, हमारे यहाँ पे आने से पहले वो अमृतसर गए थे और वहाँ पे मतलब उनका कोई रिलेटिव है उनसे मिलने, और वो गुरुजी की संगत है, उन्होंने मासी को ब्रेसलेट दिया था और मासी मेरे पास आए, उन्होंने दिखाया तो वो मुझे मिल गया। शायद हो सकता है वो मेरे पास आना था, गुरुजी का स्वरूप, गुरुजी की ब्लेसिंग, ठीक है। देखो ऐसे गुरुजी महाराज ब्लेस, क्योंकि मेरे को ये था कि नहीं गुरुजी आपका मतलब मुझे ब्रेसलेट चाहिए, स्वरूप चाहिए, तो मतलब होता है ना मन में। तो उस दिन वो टूट गया तो आ, मेरे पास और कोई नहीं था, तो मैं बहुत ज़्यादा उदास हो रही थी कि अब मैं क्या करूँगी। और अचानक से मुझे आ, मासी ने वो निकाल के दिखाया, तो उन्होंने मतलब मैंने ये रख लिया, मैंने कहा ये ठीक है आप और ले लेना, ये मैं रख लेती हूँ, और उनको और मिल गया और मुझे वो ब्लेसिंग मिल गई। तो अनंतम शुक्राना गुरुजी का, लख लख शुक्राना कि कैसे गुरुजी महाराज किस तरीके से सब कुछ कर देते हैं, वो गुरुजी जानते हैं। मतलब आपके मन के भाव होते हैं बस कि मन में जो भाव आया है तो गुरुजी क्लोजली उस चीज़ को पढ़ लेते हैं। और मतलब उसी टाइम जैसे फॉर एग्जांपल मैं कल की बात बताती हूँ, छोटा सा ये छोटा सा ही सत्संग है, लेकिन हर सत्संग गुरुजी की ब्लेसिंग होती है। तो क्या हुआ कि गुरुजी के पास जो नीचे गुरुजी का स्वरूप है, जहाँ मतलब छोटा सा दरबार बना हुआ है नीचे लिविंग रूम में, तो वहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ पे गुरुजी के स्वरूप के पास ना एक फ्लावर पॉट पड़ा हुआ था, तो उसमें फ्लावर्स थे। तो अभी कुछ ही दिन हुए थे, तो उसने बोला कि ये तो 10-15 दिन आप मैडम चल जाते हैं, बहुत अच्छे फ्लावर हैं तो ये चल जाएंगे। तो तो मैंने कहा चलो 10-15 दिन तो नहीं, अभी एक हफ़्ता भी नहीं हुआ लाइक तो, लेकिन मैं गुरुजी के पास गई, वो ऊपर से तो बिल्कुल फ्रेश थे, लेकिन जो उसकी नीचे रूट्स थी ना वो मतलब थोड़ी सी ऐसे हो गई। तो मैंने कहा गुरुजी ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि आपके पास, मैंने कहा मैं मतलब मेरे माइंड में आया कि आ, मैं लेके आऊँ, मतलब ऐसे ही मन में आया कि गुरुजी ये अच्छा नहीं लग रहा मुझे कि आपके पास पड़े हैं फूल और ये नीचे से ऐसे ख़राब हो रहे हैं, ऊपर से तो ठीक है, तो आपके पास पड़े हुए हैं। और आप देखिए अचानक से आ, मेरा ब्रदर गया हुआ था कहीं और आती बारी में, यूजुअली उसको ध्यान नहीं रहता कभी भी, मैं उसको फ़ोन करके बोल देती हूँ कि, लेकिन अचानक से वो आती बारी में फूल ले आया अचानक से। आप देखिए सुबह आया है माइंड में और अचानक से वो फूल आया और मैंने वो शाम को लगा दिया और मैंने इतना गुरुजी को thank you बोला कि मैं कहा गुरुजी आपका बहुत शुक्राना, इतने सुंदर फ्लावर्स, मतलब अपने आप ही, नहीं तो कई बार मैं उसको बोल भी देती हूँ तो वो तब भी भूल जाता है, अगर उसको बोल दूँ ना कि तू ले आई हो आती तो वो तब भी भूल जाता है, लेकिन <laughs> आज अपने आप ही मतलब उसने वो वहाँ देखे होंगे और उसका मन किया और वो ले गया। लेकिन ये गुरुजी की आज्ञा है ना, तो जैसे आपके मन में भाव आए तो गुरुजी महाराज वो वैसे पूरे करते हैं। तो गुरुजी महाराज सिर्फ आपके भाव, भाव देखते हैं कि क्या आपका मन कह रहा है, हर चीज़। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि हम हर पल ये ना कहें कि मांगने के उस पर कि बस मांगते ही रहे गुरुजी से कि गुरुजी ये दे दो, गुरुजी वो दे दो, ठीक है कि नहीं है वो हमें नहीं पता है, लेकिन बस मांग मांगते रहे हैं ना। कि मैं आपको ना एक बार फ़ोन की बात बताती हूँ कि ना काफ़ी टाइम पहले की बात है, I think last year की बात है, मेरा फ़ोन ना बहुत ख़राब हो रहा था, तो शायद चेंज होना था, तो गुरुजी महाराज तो ना एक बार न्यूज़पेपर पे ना ऐड आई, तो मेरा भाई ने फटाफट दिखाई कि ये देख आईफोन है, इस पे ऑफ लगा हुआ है। तो मेरे माइंड में ना ऐसे ही आया कि आईफोन, मैंने कहा गुरुजी कि आ, अच्छा मुझे भी कभी मिलेगा, ऐसे ही मैंने कुछ पता नहीं क्या बोला, तो और लिटरली वो हमको मिल गया, हम ले आए जाके, हमने ऑर्डर कर दिया, क्योंकि I think Amazon पे आ, कुछ चल रहा था ऑफ़र वगैरह, तो हमने वो ले लिया, मंगवा लिया, और रेडी कलर का, ठीक है। लेकिन कहते हैं ना कि आपको नहीं पता, आप कोई चीज़ मांग रहे होते हो और जब आप मैं यूज़ कर रही थी तो उसमें कुछ ना कुछ ना छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आ रही थी या कुछ भी हो रहा था, तो मैं ये बात ना समझ गई उस टाइम कि गुरुजी हम चीज़ मांग लेते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता होता। आ, कई बार होता है ना जैसे वो फ़ोन थोड़ा यूज़र फ्रेंडली नहीं है तो आप कुछ डाउनलोड नहीं कर सकते, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती हैं, दिक्कत आती है। तो क्या हुआ कि मैं फिर समझ गई, मैं कहा गुरुजी कि हमें इंटेंशनली कुछ मांगना नहीं चाहिए स्पेसिफिक कि हमें यही चीज़ चाहिए, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि हमारे लिए बेटर है कि नहीं। गुरुजी तो दे देते हैं, गुरुजी अगर आपके मन में आया तो गुरुजी पूरा कर देते हैं। लेकिन आ, इस इस चीज़ से मतलब ठीक है कि ये फ़ोन गुरुजी ने ब्लेस किया, लेकिन इस चीज़ से मुझे ये समझ आई कि आप हर चीज़ गुरुजी से पूछ के, गुरुजी से डिस्कस करके कि आ, क्या गुरुजी ये सही है, क्या हमें ये करना चाहिए, और थोड़ा सा थोड़ा सा वेट करें तो गुरुजी महाराज आंसर ज़रूर देते हैं कि क्या हमारे लिए सही है कि नहीं। मन में तो बहुत सारे भाव आते हैं कि अच्छा जी ये भी कर लो, वो भी कर लो, ऐसा भी कर लो, पर हमें थोड़ी ना पता है कि हमारे लिए ये सही है कि नहीं सही है। तो ये पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसके लिए आपको गुरुजी से बात करना, गुरुजी से कनेक्ट करना, ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कई बार क्या होता है कि जब मन बहुत ज़्यादा परेशान होता है, उदास होता है, तो आप कनेक्ट नहीं कर पाते हो। मतलब आप, आपको ऐसे लगता है कि गुरुजी आप कहाँ हो, है ना, ये भी मन में भाव आते हैं। लेकिन जब आप सब कुछ साइड पे रख के शांत होके बैठते हो तो गुरुजी से बात हो पाती है टाइम, ठीक है। एक दिन क्या हुआ कि ऐसे ही मैं कभी इधर कभी उधर भाग रही हूँ, कुछ कर रही हूँ, लेकिन मुझे बैठने का टाइम नहीं मिल रहा। तो मैं कह रही हूँ कि चलो मैं ना बाद में बैठती हूँ आराम से। तो थोड़ी तो मे, मेरे माइंड में ये चल भी रहा था कि आ, मतलब कि गुरुजी क्या ये सही तरीका है कि हमें आ, मतलब कि हमें क्या कैसे पाठ करना चाहिए, कि मतलब आप बताओ। तो अचानक से एक बार मैसेज आया कि आ, पता नहीं आ, मतलब करोड़ काम छोड़ के भी आपको आपके गुरुजी का सिमरन करना चाहिए, वंदना करनी चाहिए या पूजा पाठ करना चाहिए, सत्संग करना चाहिए। एक करोड़ काम छोड़ के भी मतलब आपको अपने गुरुजी का नाम लेना चाहिए, क्योंकि हम काम के पीछे भागते हैं, हम ये कि हम ये कर लें, हम वो कर लें, लेकिन अल्टीमेटली हमें सिर्फ ये सोचना चाहिए कि मतलब इधर उधर करके, ठीक है, हाँ जो ड्यूटीज़ हैं जो गुरुजी ने सौंपी हुई है वो तो करनी ही करनी है, है ना, कि बच्चे हैं जो भी हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम लेज़ी हो जाते हैं। तो गुरुजी ने तभी उसी टाइम एक मैसेज आया कि आपको एक करोड़ काम छोड़ के भी आपके अपने गुरुजी का सिमरन करना चाहिए, वो बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि गुरुजी महाराज से जो कनेक्शन है वो सर्व सर्वोपरि है, मतलब सबसे ऊपर है, तो बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऑलवेज़ गुरुजी महाराज आंसर्स देते हैं, हमेशा हमेशा देते हैं। हमने देखा ना कि वो पीछे दिखा रहे थे कि आ, मतलब सत्संग चल रहा था, आ, शायद दिखा रहे थे, अभी एक छोटी सी वीडियो आ रही थी कि नीतू कपूर जी के घर में भी गुरुजी महाराज का सत्संग हो रहा है, कैसे सारे बैठे हुए थे आराम से, शांति से, मन लगा के, ध्यान से, ठीक है। तो जो पीस है ना, जो एक पीस है वो सिर्फ गुरुजी महाराज के चरणों में है। जो पीस, जो जिसे हम कहते हैं कि एक्चुअली में जो शांति मिलती है, जो मतलब जो आप कनेक्ट करते हो वो वहीं मिलती है। और बाकी सारे काम तो ठीक है होते रहेंगे, जो भी गुरुजी महाराज ने ड्यूटीज़ जिसको जिसको जैसे सौंपी हैं, चाहे कोई डॉक्टर है, चाहे कोई हाउस वाइफ है, कुछ भी है, तो वो गुरुजी को पता है, गुरुजी जानी जान है। लेकिन जो हमारा कनेक्शन है, जो वन टू वन जिसे गुरुजी हमेशा कहते हैं, जो बॉन्ड है, हम किसी के बातों में ना आए, हम किसी को फॉलो ना करें, हम सिर्फ डायरेक्ट गुरुजी से बात करें, सिर्फ डायरेक्ट गुरुजी का। उस दिन मैं कृष्णा बहन जी का एक सत्संग सुन रही थी कल परसों, जलंधर से शायद वो बोल रहे थे, बड़ा प्यारा छोटा सा था, दो लफ्ज़ बोले उन्होंने कि सबसे ज़्यादा मैटर क्या करता है कि आपका गुरुजी के साथ क्या कनेक्शन है, आपकी उनके साथ जो टाइमिंग है, जो आप बॉन्ड है, जो आप बात करते हो, ठीक है, वो ये नहीं कि इसने ये कह दिया या उसने वो कह दिया। आप सत्संग सुनिए, लंगर प्रसाद खाइए और सबसे ऊपर आप गुरुजी का गुणगान कीजिए, आप गुरुजी के साथ बात कीजिए। चैलेंजेस बहुत आते हैं, ऐसा नहीं है, टेस्ट बहुत आते हैं, ऐसा नहीं है, ज़रूर आते हैं, सब आते हैं, ठीक है। गुरुजी महाराज आपको कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा आपकी पेशेंस चेक करते हैं, लेकिन गुरुजी ये कहते हैं कि बिल्कुल फ़िक्र नॉट, कि गुरुजी पास भी वही करवाते हैं और आपको रास्ता भी वही दिखाते हैं, क्लियर जो वे होता है कि ऐसे ये वो, हमसे गलतियाँ होती रहती हैं टाइम टू टाइम, कुछ ना कुछ, क्योंकि ह्यूमन नेचर है, कुछ ना कुछ गलत तो करते ही रहेंगे, कुछ ना कुछ तो होता ही रहेगा। तो लेकिन गुरुजी महाराज ऑलवेज उनकी ब्लेसिंग है और उनको पता है कि कब मेरे भक्तों को सत्संग की ज़रूरत है, कब उनको लंगर प्रसाद की ज़रूरत है, कब उनको दर्शन देना है, कब, ये सब गुरुजी महाराज जानते हैं। और आ, सबसे मेन बात आपके जो आ, रिश्ते हैं जो आपस में कि आ, मन की सोच, मन की बात, ये गुरुजी महाराज ही जानते हैं और कोई नहीं जानता, क्योंकि गुरुजी महाराज यहाँ बैठे हैं, बिल्कुल यहाँ बैठे हैं, और वो हमारा हर स्टेप, हमारी नज़र, इवन की नज़र कैसी है या हम किसी के बारे में क्या सोच रहे हैं या क्या चल रहा है, वो सब गुरुजी देख रहे हैं और गुरुजी माइक्रोस्कोप से देख रहे हैं, बहुत क्लोजली वॉच कर रहे हैं। तो हमें इस चीज़ का बहुत बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और सत्संग हर दिन सत्संग ही है, हर दिन पूरी लाइफ गुरुजी महाराज के साथ पूरी लाइफ सत्संग बन जाती है जब आप एक बार कनेक्ट करना शुरू कर देते हो। और हमें हमेशा अपने गुरुजी महाराज का होके रहना है, बस गुरुजी का ही होके रहना है और थैंकफुल रहना है। आ, कुछ भी प्रॉब्लम चल रही हो, कितना मर्ज़ी टफ टाइम चल रहा हो या कुछ भी है, लेकिन आप ये सोच के चलिए कि इट्स नॉट परमानेंट, ठीक है। ये गुरुजी का एक तरीका हो सकता है आपको सिखाने का या ब्लेस करने का या आपको समझाने का, या उसमें से आपको कोई आ, हो सकता है कि उसमें आपको कोई उन्होंने मैसेज देना हो, कुछ सिखाना हो आपको कि मान लीजिए अगर कोई सिचुएशन ऐसी चल रही है, हो सकता है कि गुरुजी ने कुछ सिखाना हो, तो उस पर ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए हमें कि लेसन क्या है, बजाय कि कि कितनी पेन है या क्या प्रॉब्लम है या क्या है हमारे साथ ये हो रहा है। हमें इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए कि उसमें हमें क्या मैसेज मिल रहा है, गुरुजी हमें क्या टीच करना चाह रहे हैं, हमें क्या उस टाइम पे समझाना चाह रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है जानना कि आ, क्या वो हमें बेहतर बनाना चाहते हैं, क्या गुरुजी चाहते हैं कि हम अपने गुस्से को कंट्रोल करें, क्या गुरुजी चाहते हैं कि हम अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, सेल्फ डिपेंडेंट बनें, किसी और के ऊपर ना निर्भर करें या किसी की गलतियों का ना ना देखें, अपने आप को देखें। ठीक है, वो कहते हैं ना कि अगर आप एक उंगली भी किसी की और उठाते हो तो तीन उंगलियां अपने ऊपर उठती हैं, तो ये भी होता है। तो ये सारी चीज़ें ना गुरुजी सिखाते हैं, हम नहीं, ये मैं नहीं बोल रही हूँ, ये गुरुजी सिखाते हैं हमें कि गुरुजी आ, मतलब टाइम टू टाइम हर पल में आंसर दे देते हैं कि मैं जैसे बोल रही थी ना स्टार्टिंग में कि इट्स नॉट कि हम आ, संगत है तो गुरुजी महाराज अन, मतलब हम अनफेयर करेंगे किसी और के साथ, नहीं, गुरुजी के लिए everyone is equal, everyone, कोई भी हमारे घर में भी कोई आया या कोई और भी पर्सन है तो गुरुजी के लिए सब इक्वल है, चाहे संगत है चाहे नॉन संगत है, क्योंकि गुरुजी महाराज भगवान है और भगवान का दायरा सीमित नहीं होता है, असीमित होता है। हमारा दायरा सीमित होता है कि हमें इनके साथ बात करके अच्छा नहीं लगा तो हम इनको लाइक नहीं करेंगे, तो हम उनके बारे में नेगेटिव बोलेंगे, या इधर कोई अच्छा नहीं लगा तो हम उनके बारे में शुरू हो जाएंगे, साथ ही बात, साथ ही चुगली, साथ ही वो सब कुछ शुरू। लेकिन गुरुजी का जो दायरा होता है वो फिज़िकल अपीयरेंस या इन सब चीज़ों से दूर होता है। क्यों? क्योंकि गुरुजी सोल लेवल पे कनेक्ट करते हैं और गुरुजी ही उनको पता है कि ये जो सोल है इस चोले के अंदर, अगर ये जो सोल है इसका क्या कनेक्शन है, ये कहाँ से आई है, इसने क्या किया है पास्ट लाइफ में या जो भी है, तो गुरुजी को पता है ना, तो हमें तो नहीं पता। तो हम पाप के भागीदार ना बने और हम गलत विचार मन में ना रखें और अपने गुरुजी महाराज को सरेंडर करें। और गुरुजी महाराज बस आपसे सॉरी मांगते हैं कि कोई भी गलती हो गई हो या इंटेंशनली भी और अनइंटेंशनली भी, कि अगर कुछ मन में गलत विचार आ गए हों तो प्लीज़ हमें क्षमा कीजिए, गलती क्षमा। और बस अब मैं आज्ञा लेती हूँ गुरु जी से सबसे पहले कि गुरु जी आपसे आज्ञा है कि नेक्स्ट टाइम जब गुरु जी बोलेंगे तो हम हाजिर होंगे और सारी संगत से भी। और सबको बस जय गुरु जी और गुरु जी हमेशा सबको ब्लेस करते हैं। गुरु जी की ऑलवेज ब्लेसिंग्स हैं ही हैं, हर पल हैं, हमेशा हमारे साथ हैं और आगे भी रहेंगी। और बस हमें सिर्फ बस गुरु जी के बताए रास्ते पे चलते जाना है। और और लोगों के भी, हाँ अगर कुछ बात करनी ही है तो कुछ पॉजिटिव करें। नेगेटिविटी तो दुनिया में बहुत है, लेकिन अगर कुछ चाहते ही हैं, अगर कुछ करना ही शेयर तो कुछ पॉजिटिव शेयर करें, कुछ सत्संग शेयर करें। एक उस दिन बड़ा अच्छा एक आ रहा था, उसमें लिखा हुआ था कि जब आप अकेले होते हैं तो गुरुजी से बात करें, आप किसी के साथ होते हैं तो गुरुजी की बात करें। तो बड़ा अच्छा था कि हाँ बिल्कुल ये सही बात है कि जब आप अकेले हैं तो गुरुजी से बात करें और किसी के साथ है तो गुरुजी की बात करें। तो इन दोनों उसमें कि मतलब बस ब्लेसिंग ही ब्लेसिंग है। तो शुक्राना गुरुजी, अनंतम शुक्राना, गुरुजी का लाख लाख शुक्राना, जो इस लायक समझते हैं कि हम उनके लिए कुछ बोल पाएँ। अदरवाइज़ हमारे अंदर तो वो इतनी नहीं है कैपेबिलिटी कि हम कुछ बोल पाएँ। और गुरुजी को सही लगता है तो शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत बहुत शुक्राना। तो जय गुरुजी, संगत जी, जय गुरुजी।